Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ shrikhand की ज़बरदस्त रेसिपी। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। shrikhand बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक लीटर फ्रेश दही। shrikhand बनाने के लिए सबसे मेन चीज़ यही है कि आपको दही बिल्कुल फ्रेश लेना है। ये दही मैंने कल ही जमाया था। अब उसके बाद हमें लेना है एक गहरा बर्तन। इतना गहरा बर्तन लेना है जिसके ऊपर आप जो भी छलनी, जो भी स्ट्रेनर आप रखते हैं वो बर्तन के अंदर टच नहीं होना चाहिए, उनके बीच में डिस्टेंस मेंटेन होनी चाहिए। ये देखिए, मैंने बर्तन के ऊपर छलनी रख दी है। उसके ऊपर आप कोई भी सफ़ेद सूती कपड़ा बिछाएं, कलरफुल कपड़ा आप ना लें वरना आपका दही जो है वो कलरफुल हो जाएगा। जहाँ तक हो सके आप वाइट कॉटन का कपड़ा ही लें। ये देखिए, इस तरह से सारे दही को आपको इस तरह से कपड़े के ऊपर डाल देना है। बर्तन के ऊपर छलनी रखें, छलनी के ऊपर आप कपड़ा रखें और इस तरह से चारों कोनों को पकड़ते हुए कपड़े को थोड़ा सा ट्विस्ट करना है आपको। आप देखेंगे कि किस तरह से दही का जो एक्स्ट्रा पानी है वो बाहर निकल रहा है। अब हम इस पोटली के ऊपर टाइट नोट बांध देंगे और टाइट नोट बांधकर या तो आप इसे सिंक के ऊपर जो नल होता है वहाँ पर इसे टांग कर पूरी रात भर के लिए छोड़ दें, इससे कि दही का जितना भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो बाहर निकल जाएगा। अगर आपके यहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा है तो आप इसे बाहर बिल्कुल भी ना रखें, इसे पूरी रात भर के लिए फ्रीज में रख दें, इससे कि आपका दही भी खट्टा नहीं पड़ेगा और दही का सारा एक्स्ट्रा पानी है वो भी बाहर निकल जाएगा। मैं इसे फ्रीज में रख रही हूँ पूरी रात भर के लिए। इस तरह से टाइट नोट बांध कर ही आप इसे रखें, इससे कि अच्छी तरह से सारा पानी दही का निकल जाएगा। ये देखिए, नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं हमारी पोटली कितनी मोटी थी, अब ये कितनी पिचकी हुई सी लग रही है क्योंकि इसका अंदर का जितना भी एक्स्ट्रा पानी था, एक्सेस वाटर, वो सब बाहर निकल गया है। अब फटाफट से हम इस पोटली को खोलेंगे और सारे दही को हम एक अलग बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने दही को एक बड़े से बाउल में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं हमारा दही जो है पहले से काफ़ी थिक हो गया है। अब हम एक विस्कर की हेल्प से इसे अच्छी तरह से फेंटेंगे और इसे तब तक फेंटेंगे जब तक कि हमारा दही जो है हल्का ना हो जाए, हमें बिल्कुल हल्का हल्का सा लाइट वेट फील ना होने लगे या फिर ये जब तक फ्लफ़ी ना लगने लगे तब तक। ये देखिए, इस तरह से इसे कंटिन्यू फेंटना है। चार से पाँच मिनट तक आपको इसे फेंटना है। बहुत ही जल्दी ये हल्का होने लगेगा, काफ़ी फ्लफ़ी सा आपको फील होने लगेगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। फ़िलहाल मैं यहाँ पर दो चम्मच चीनी का पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप भी चीनी का पाउडर बनाकर ही फिर इसमें डालें ताकि आपको इसे मिक्स करने में आसानी होगी। उसके बाद हम टेस्ट करके देख लेंगे कि हमारा shrikhand कितना मीठा है। यहाँ पर मैंने केसर को गर्म दूध के अंदर भिगो कर रखा था ताकि इसमें कलर बहुत अच्छा आए। दो से तीन इलायची का पाउडर हम इसके अंदर ऐड करेंगे।
अब इसमें ऐड करेंगे हम लोग ड्राई फ्रूट्स। यहाँ पर मैंने काजू, बादाम, पिस्ता लिए हैं। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जो चाहे वो ड्राई फ्रूट्स इसके अंदर डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर लिया है ये इलेक्ट्रिक बीटर। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे विस्कर के हेल्प से भी अच्छे से फेंट सकते हैं। मेरे पास ये था इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत ही फास्ट काम हो जाता है और बहुत ही इजी। देखिए इस तरह से मुश्किल से एक से दो मिनट ही लगेंगे बीटर की हेल्प से आप इसे फेंटेंगे तो, और विस्कर की हेल्प से चार से पाँच मिनट लग जाएंगे आपको। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये कितना फ्लफ़ी हो गया है, कितना स्मूथ इसका टेक्सचर लग रहा है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं फेंटेंगे और इस टाइम पर हम इसे टेस्ट भी करके देखेंगे। मैंने यहाँ पर टेस्ट किया, मुझे यहाँ पर चीनी थोड़ी सी कम लगी, इसलिए यहाँ पर मैं एक चम्मच चीनी का पाउडर और ऐड कर रही हूँ। टोटल तीन चम्मच चीनी का पाउडर हमने ऐड किया है एक लीटर दही के अंदर। अब बचे हुए ड्राई फ्रूट्स भी हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे घंटे भर के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। ये देखिए, एक घंटे बाद आप देख सकते हैं हमारा shrikhand जो है पहले से कितना ठीक हो गया है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। आप चाहते तो इसे पहले भी खा सकते थे, लेकिन ये थोड़ा सा लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ गया था जब हम इसे फेंटते हैं तब। बस अब हम इसे फटाफट से सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ हम हमारे shrikhand को गार्निश कर देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा shrikhand जो है कितना अच्छा लग रहा है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपका shrikhand बहुत ही अच्छा बनकर रेडी होगा। और मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपका shrikhand खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.